बड़ी बात कि आज Bitgert का एएमए था, यानी कि क्यू एंड सेक्शन सेशन था, तो क्या किसी ने ज्वाइन किया? अगर किया तो क्या पूछा, एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कि मेरे एक कलीग हैं, उन्होंने ज्वाइन किया, वो बता रहे हैं कि साहब मैंने आ, पूछा भी था लेकिन मुझे कोई रिप्लाई नहीं दिया। अब उन्होंने क्या पूछा, वो एक तो ये पूछा कि जो आपने Telegram पर और ट्विटर पर जो जिन्होंने सही बात पूछी आपसे, उनको आपने ब्लॉक किया, क्यों किया, कोई रिप्लाई नहीं दिया। दूसरा उन्होंने पूछा कि आपका जो सरप्राइज अनाउंसमेंट था उसका क्या है, कब तक आएगा, या है भी या नहीं है, कोई रिप्लाई नहीं है। और तीसरा उन्होंने पूछा कि जो आप स्टेप बाय स्टेप जो बर्निंग कर रहे हैं मैनुअली, वो आपकी जो सर्कुलेशन सप्लाई है उसमें से हो रही है या आपके जो वॉलेट में है उसमें से हो रही है। आखिर सप्लाई बर्न कहां से हो रही है? आप जो बायबैक की बात कर रहे हैं, भाई उसको बंदे को था अंदर से क्यूरियोसिटी थी पूछने की, तो उसने पूछ लिया कि आखिर ये बर्निंग कहां से हो रही है। आप वो उसका स्रोत बताइए कि आपके वॉलेट की है या किसी और आपके साथ के किसी के वॉलेट की है या जो सर्कुलेशन में है उसमें से आप बायबैक कर रहे हैं। तो ये चीज आप कंफर्म कीजिए। तो उन तीनों का सवाल का जवाब उसको नहीं मिला है। तो आप भी पूछिए, यही हो सकता है भाई, और क्या भाई, पूछेंगे तो भाई पूछना तो पड़ेगा, पूछेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा। क्योंकि उसने एक एग्जाम्पल के तौर पे कहा कि आपकी सीएमसी पर सप्लाई अपडेट क्यों नहीं हो रही है। उसके पीछे उसने आधार जो दिया वो यही दिया कि सीएमसी पर आपकी सप्लाई अपडेट होनी चाहिए, क्योंकि पहली बर्निंग हो गई, दूसरी हो गई, तीसरी आप करने जा रहे हैं, तो कम से कम उसको पहले ही अपडेट करते भाई, ठीक है टाइम लगता है अपडेट करने में, तो पहली अपडेट करते, दूसरी अपडेट करते, कोई भी अपडेट नहीं हो रहा है सीएमसी पर, तो वो कहीं ना कहीं क्या बात है, आप कहां से ये बर्निंग हो रही है कंफर्म कीजिए। तो Bitgert में साहब इस तरह का कोई भी जवाब नहीं दिया है। तो फिर आपसे हम यही कहेंगे कि फिर से अपनी मुहिम में लग जाते हैं कि भाई पूछेंगे जान के रहेंगे, क्योंकि पूछेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा कि आप ये कर क्या रहे हैं। आजकल कुछ भी हो रहा है, आप देख ही रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, तो इसलिए बहुत जरूरी है पूछना। अब आते हैं BONE पर। देखिए साहब, मैंने अपना दोपहर में जो वीडियो दिया earn with Rohitash चैनल पर, मैंने आपको एक बात बहुत क्लियर कट बोली कि मैं एक भी पैसे का नहीं बेचूंगा। क्यों मैंने कहा ये बहुत कॉन्फिडेंस से कहा, क्योंकि मुझे तो पोटेंशियल नजर आता है, क्योंकि मैं थोड़ा सा फड़ आया तो ये नहीं कि डर के और उसको जो है पैनिक सेलिंग करूंगा। यही बात मैं आपसे कह रहा हूं। लेकिन मुश्किल यहां पर क्या पता है, देखिए वो मेरा पैसा है, मैं डिसीजन ले सकता हूं। अब जो आपका पैसा उसका डिसीजन तो आप लेंगे ना, उसका मैं मालिक नहीं हूं। जब डिसीजन आप लेंगे तो वो आपको ही सोचना पड़ेगा कि आखिर उसमें आपको करना क्या है, होल्ड करना है या बेचना है। अब ये बात मैं कहना हूं वो ही बताता हूं। हमने पहली बाइंग करी थी, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको बहुत अच्छी तरह पता है, जब इसका प्राइस 0.06 पर था, सिक्स डॉलर पर था, उस टाइम बाइंग करी। दूसरी बाइंग करी हमने 0.8 डॉलर पर। तो हमारी दो बाइंग यहां पर हमारी सफिशिएंट हो गई थी, हमें और तीसरी बाइंग की जरूरत ही नहीं पड़ी, हमने यहां पर इतना सफिशिएंट बाय कर लिया था। अब करंट में जब मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम BONE का प्राइस 1.3 डॉलर पर चल रहा है। तो मेरे भाई हम तो अभी बहुत फायदे में हैं। अगर यहां से भी देख लिया जाए तो दूने दूने के फायदे में, हम तो अभी भी बहुत फायदे में, हम घाटे में तो है ही नहीं। तो हमें तो पैनिक में आने की जरूरत ही नहीं है। अब भाई मुझे जो लोग फॉलो नहीं करते, किसी और को फॉलो करके अगर लिया है, महंगे रेट पर लिया है, तो भाई देखिए उसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं है। मैं तो यहां तक ये कहता हूं कि यहां अभी भी हम फायदे में हैं। और मैं अपनी तो अभी भी ये कहता हूं कि अगर BONE का प्राइस खुदा न खास्ता मान लीजिए गिरता भी है, कितना भी गिरता है, अगर 0.4 डॉलर तक भी जाता है, यानी कि मेरी जो लास्ट बाइंग थी 0.6 डॉलर, और अगर ये कितना भी गिरेगा 0.4 डॉलर तक भी जाता है तो भी मैं इसको होल्ड करूंगा, एक पैसे का नहीं बेचूंगा। क्यों? मुझे पता है इसमें पोटेंशियल जो है वो। तो भाई इतना कॉन्फिडेंस से मैं क्यों बोल रहा हूं कि मुझे पता है ये दे के जाएगा, लेके नहीं जाएगा। तो भाई मीम कॉइन्स हैं, risk 100% है ये मानते हैं, लेकिन risk नहीं लोगे तो क्या करोगे? अगर risk नहीं लेना है तो बीटीसी इथेरियम में जाओ भाई, सीधी सी बात। crypto currency में अगर आपको risk लेना है तो risk लेना पड़ेगा। मैं हमेशा ये कहता हूं कि आप किसी भी यूट्यूबर के पैसे से तो कहने पर तो एक भी अठन्नी चवन्नी मत लगाओ, आपको अपनी रिसर्च और अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, पैसा आप लगा रहे हो। तो मैंने तो अपने कॉन्फिडेंस में लगा रखा है, और कहां तक होल्ड करूंगा वो भी बताऊंगा। 0.4 डॉलर तक भी जाएगा तो भी होल्ड करूंगा। वैसे तो मैं अभी बहुत फायदे में हूं, और मेरे जितने सब्सक्राइबर हैं और मेरे साथ जिन्होंने बाइंग की होगी वो अभी भी फायदे में होंगे, अभी भी फायदे में होंगे। अब यहां पर जिन लोगों की ट्रेन छूट गई थी, जो बाय नहीं कर पाए थे, जो ये पूछा था हम कहां पर बाय करें, कहां पर बाय करें, तो मैंने उनको एक डॉलर और 1.5 डॉलर के बीच का एक बताया था एवरेज कि आप इसके बीच में कहीं अगर आता है तो आप थोड़ा बहुत अपनी एसआईपी कर सकते हैं। लेकिन अब ये तो नहीं पता चलता ना कि अंदर खाने क्या चल रहा है। अगर ये फंड न निकलता तो ये तो किसी कीमत पे यहां तक नहीं आने का था। अब क्या है कि फंड निकल आया है तो थोड़ा बहुत इसमें अप एंड डाउन होगा, लेकिन आप ये कहो कि ये कोई बहुत बड़ा हो जाएगा ऐसा कुछ, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी होगा, क्योंकि इसके साथ इतनी बड़ी कम्युनिटी जुड़ी हुई है कि भाई वो कम्युनिटी होने नहीं देगी। सातोशी कुसामा चाहे अब कुछ भी करे, बेशक उसने ये गलती की है, जो भी किया है, लेकिन उसको ये चीज बहुत जल्दी अब सही करनी पड़ेगी। उसकी मजबूरी है कि जो भी ये हुआ है उसको सही करे। और ट्वीट बाकायदा आ भी गया है, वो कहता है हम 4-5 दिन में इसको सॉल्व कर देंगे। तो जैसे ये ट्वीट आया, जो थोड़ा नीचे आया तो प्राइस फिर से ऊपर घूम गया। तो मैंने क्या कहा कि एक सेकंड में इधर से उधर हो जाता है। नेगेटिव न्यूज आई प्राइस नीचे, नेगेटिव पॉजिटिव न्यूज आई प्राइस ऊपर, लेकिन आपको अपने ऊपर थोड़ा कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा। तो वही है साहब, मैं तो आज भी कहता हूं होल्ड करूंगा, एक पैसे का बेचा नहीं है मैंने, दोपहर भी कहा, अभी भी कहता हूं। अब आपके लिए क्या है, जो कमजोर हैं, देखिए cryptocurrency है, जो कमजोर हैं अभी भी फायदे में हैं। आपको लगता है आपका दिल गवाही नहीं दे रहा है, आप एग्जिट कर सकते हैं क्योंकि अभी भी आप फायदे में हैं। कल को प्राइस गिरे तो आप ये कहोगे साहब प्राइस गिर रहा है, तो ये तो cryptocurrency है, प्राइस तो गिरेगा, गिरेगा भी, ऊपर भी जाएगा। अब यहां मजबूती वाली बात है कि आपको अपने ऊपर कितना कॉन्फिडेंस है। अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप एग्जिट कर सकते हो, क्योंकि प्राइस अभी 1.3 डॉलर चल रहा है और आपने अगर 0.6 डॉलर या 0.8 डॉलर पर भी खरीदा है तो भी आप अभी फायदे में हैं, अच्छे खासे फायदे में हैं। तो भाई ये डिसीजन आपको लेना है कि रुकना है या जाना है। मुझे तो रुकना है, मैं आपको ये कह रहा हूं मुझे रुकना है, और कहां तक रुकना है, 0.4 डॉलर तक। यहां तक भी जाएगा तो भी रुकूंगा, उसके बाद सोचूंगा कि क्या करना। अगर खुदा न खास्ता यहां तक जाता है तो तब सोचूंगा मुझे करना क्या है। मैंने तो इसके बारे में सोचना ही छोड़ दिया कि मुझे करना क्या है, अभी तो कुछ नहीं करना मुझे, क्योंकि मैं तो फायदे में हूं। और वही चीज आपको हमेशा समझाता हूं कि पैसा लगाना है थोड़ा सा सोच समझ के लगाइए, ऐसे प्रोजेक्ट में लगाइए जहां आपको थोड़ा बहुत विश्वास तो हो कि रुकेगा। मुझे तो विश्वास है इस पे, अब आपका क्या है वो आप जानो कि क्या करना चाहते हो। तो भाई मेरा तो बोल में बहुत स्पष्ट मैंने आपको क्लियर कर दिया, और जो मेरे साथ के लोग हैं उनको भी ये चीज़ बहुत अच्छी तरह क्लियर होगी कि हमने कहां कहां पर बाइंग की थी। तो भाई अब आपको डिसीजन लेना है कि आपको क्या करना है वो आप देखिए। अब इसमें एक फंड और भी चल रहा है, shiba inu का प्राइस भी अभी ये मान लीजिए लगभग 6% गिरा हुआ है। यहां पर और बताऊं, BONE का प्राइस लगभग 22 से 25% तक गिरा था, और जैसे ही ये न्यूज आई कि साहब हाँ हम 4-5 घंटे दिन में ये सबको सॉल्व कर देंगे, ठीक हो जाएगा, 17% रह गया घट के। तो देख लीजिए फर्क आपके सामने है। shiba inu का प्राइस भी अभी जो है ये देख लीजिए zero point four time zero one zero की सीरीज में चल रहा है, जो लगभग ये भी 6% डाउन है, केवल इसी की वजह से कि जो ये फंड चला बीच में इसकी वजह से डाउन है। अब यहां एक और चीज बड़ी गलत चल रही है, अभी आपको बता दूं, बिट बॉय नाम आपने सुना होगा, बहुत बड़ा इन्फ्लुएंसर है, आपके यूट्यूब पर आपको बहुत सारे इसके वीडियो मिलेंगे। वैसे इसका नाम जो है वेन आर्मस्ट्रॉन्ग है, ठीक है। ये कहता है कि साहब मैं बहुत जल्दी सातोशी कुसामा की आइडेंटिटी रिवील करने वाला हूं। अब ये भी एक नई चीज निकल के आ रही है, अब ये क्या निकालेगा ये तो बिट बॉय जाने। अब कोई ये कहे साहब हम पहले से बता सकते हैं बिट बॉय क्या बता सकता है, तो भाई मैं तो नहीं बता सकता कि बिट बॉय क्या बताने वाला है। अब बिट बॉय क्या बोलेगा ये तो बिट बॉय जब बोलेगा तभी पता चलेगा कि आखिर सातोशी कुसामा एक्चुअली है कौन, या वो जानता भी है या नहीं जानता है। घुमा फिरा के जो बात निकल रही है वो ये निकल रही है कि जो सैम है, यानी कि सैम बैंकमैन फ्रीड, एफटीएक्स का जो भगोड़ा मालिक, कहीं ना कहीं वो है इसके पीछे। हकीकत क्या है I don't know. ये बातें चल रही हैं, तो क्या है सोशल मीडिया पे बहुत सी चीजें चलती हैं, तो उनको हम कहीं ना कहीं कोरिलेट भी करते हैं। अब हकीकत तो ये बिट बॉय जब बोलेगा तभी पता चलेगा, लेकिन इसने ट्वीट डाल के ये कहीं ना कहीं एक सनसनी फैला दी है।
अब इस सनसनी को ये कब तक ब्रेक करेगा, थोड़ा सा हमें इंतजार करना पड़ेगा। तो मे भी हो सकता है कुछ पॉजिटिव निकला है तो बहुत अच्छा है। अगर कहीं मान लीजिए सैम बैंकमैन फ्राइड ही निकला, यानी एफटीएक्स का मालिक जो था, एफटीएक्स खत्म करने वाला, तो भाई साहब एक और नई <laughs> कहानी शुरू हो जाएगी, फिर इस SHIBA INU की बैंड बज जाएगी खामखा। तो ये क्या है, कुछ चीज़ ऐसी हैं जो समय के साथ ही होती हैं और ऐसा ही हुआ है। ये कहो हम पहले से इन चीज़ों को देख सकते हैं, अगर पहले से हम देख लेते तो भाई भगवान होते। पहले से कोई नहीं देख सकता, ना कोई पहचान सकता है। समय के साथ बहुत सी चीज़ें होती हैं, बस उन्हीं के साथ चलना सीखिए, वो सबसे अच्छा है और कुछ नहीं है। बेकार की टेंशन लेना भी कोई फायदा नहीं है, कुछ नहीं रखा बेकार की टेंशनों में। अब मार्केट में जो चल रहा है अभी, मार्केट आपका 24,840 बीटीसी चल रहा है जब मैं वीडियो बना रहा हूं। कहीं ना कहीं यहां पर थोड़ा सा साइड वे है ये, क्यों? इसको भी कुछ चाहिए, क्या कुछ नेगेटिव चाहिए या पॉजिटिव चाहिए, लेकिन सेंटीमेंट पॉजिटिव है। आप यहां एक चीज और क्लियर करें, या कहीं ना कहीं बियर जो है थोड़े से हल्के हैं, अपने बुलिश थोड़े से हैवी हैं, तो यहां पॉजिटिव सेंटीमेंट है, क्योंकि इससे नीचे नहीं जा पा रहा है बीटीसी, इससे ऊपर यानी 25,200 को भी नहीं जा रहा ऊपर, और इससे नीचे भी ज्यादा नहीं जा रहा है। तो कहीं ना कहीं यहां पर अभी साइड में मामला चल रहा है। पॉजिटिव चीजें जो निकल के आ रही हैं वो देखिए, जो अभी बैंक आपके अमेरिका में धीरे धीरे कोलैप्स कर रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं से अब मदद मिलनी शुरू हो रही है। जेपी मॉर्गन, इसने अपनी तरफ से एक पेशकश की है। स्विस बैंक हैं जिन्होंने वाकई में एक बड़ा सा फंड दिया है, और आपकी यूएस गवर्नमेंट भी जो है लगभग 2 बिलियन डॉलर के आसपास का फंड दे रही है। तो ये क्या है, उन बैंकों को बचाने के लिए एक पॉजिटिव चीज चल रही है। तो देखिए, जब पॉजिटिव चीज नहीं लगेगी तो मार्केट में भी पॉजिटिविटी आएगी। लेकिन क्या है कि अब जब बिगड़ता है तो बहुत जल्दी जल्दी बहुत कुछ बिगड़ता है, लेकिन यहां पर आपको थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट है, पंप एंड डंप तो चलते हैं और हमेशा चलेंगे और चले हैं। लेकिन यहां पर BONE में एक चीज और बताऊं, यहां मैनिपुलेशन भी होगा, अच्छा खासा मैनिपुलेशन होगा, या बहुत सा पंप डंप भी होगा। यहां क्या है, जो बड़ी बड़ी व्हेल्स हैं यहां खरीद का भी इसको पंप डंप भी करेंगे, क्यों वो इस मौके का फायदा उठाएंगे। यहां क्या है, छोटा इन्वेस्टर रिटेलर जो है वो यहां पैनिक सेलिंग करेगा, और पैनिक सेलिंग करेगा तो इस चीज का व्हेल्स फायदा उठाएंगे। तो अब डिसीजन आप अपने हिसाब से ले लीजिए, आपको क्या करना है। मैंने स्थिति अपनी बिल्कुल पूरी तरीके से क्लियर कर दे दी है। जो लोग दिल के कमजोर हैं, जो होल्डिंग नहीं रख सकते, मेरे भाई आप अभी भी फायदे में हैं। आपको 100 बार बोल रहा हूं, अभी भी फायदे में हैं। कल को अगर प्राइस नीचे जाए तो उसकी जिम्मेदारी फिर आपकी होगी। दिल के मजबूत हैं, रिस्क ले सकते हैं, तो भाई मैंने अपना डिसीजन बता दिया, आप भी अपना डिसीजन कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप क्या चाहते हैं, क्योंकि कमेंट बहुत जरूरी है, क्योंकि कमेंट से बहुत सी चीजें क्लियर हो जाती है और मुझे भी ये क्लियर हो जाता है कि आपने वाकई में वीडियो देखा और उसको समझा, और यही बहुत जरूरी है, क्योंकि कोई भी मिसलीडिंग करना या बताना वो बहुत गलत बात है, और मैं ये चीजें करता भी नहीं हूं। ये चीज आपको बहुत अच्छी तरह पता है, इसी चीज के लिए मैं फेमस भी हूं। अब आ एक कमेंट आ रहा है कि यार सर आपके बारे में वही बहुत बहुत कुछ बोल रहा है। मेरे भाई मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं अपनी चीज़ों में ही मस्त हूँ। अपनी अगर मैं दूसरों के बारे में इस, इस तरीके से सोचने लगूंगा तो मैं अपने काम से भटक जाऊंगा। मुझे अपने काम से बहुत प्यार है, ये चीज़ें आपके लिए मुझे ढूंढ के लानी पड़ेंगी तो उसके लिए मुझे मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मैं दूसरों के चक्कर में पड़ जाऊंगा तो मेरी ये चीज़ें छूट जाएंगी जो मैं नहीं चाहता। इसलिए भाई जो बोलता है बोलने दो, जिसकी जैसी सोच, बहुत क्लियर कट, जिसकी जैसी सोच सोचने दो भाई। और फिर मैंने आपसे कल, अ, वीडियो शेयर किया था, उसमें आपने भाई साहब इतने कमेंट दे दिए कि बहुत सौ के तो इतने व्यू नहीं आते, तो उसी चीज़ से अंदाजा लगा लीजिए। मुझे तो आपसे मतलब है, आपने जवाब दे दिया है भाई। ये स्क्रीनशॉट रहा, देख लीजिए, लगभग जो है कितना बाईस सौ के आसपास आपका लाइक है, तेरह सौ कमेंट हैं। बहुत बड़ी बात है ये। कमेंट कब आता है? जब आपने इसका मतलब वीडियो देखा है, उसको समझा है। लाइक तो कोई भी कर सकता है, लाइक में दिक्कत नहीं है, कमेंट में है कि कमेंट तभी मिलता है आपको जब आपने कुछ अच्छा किया है। तो भाई मुझे किसी को कोई जवाब ना देना है और न मैं उसमें अपना टाइम खराब करना चाहता हूं। जिसको जो बोलना है बोलने दीजिए, आप टेंशन फ्री रहिए। आप केवल नॉलेज पर फोकस कीजिए कि आपको एक अच्छी और सटीक नॉलेज मिल रही है, उसको लेते जाइए और अपना प्रॉफिट कमाते जाइए। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।